जैसे जैसे हम प्रगति करते जा रहे हैं, प्रकृति पर भयानक प्रकोप आता जा रहा है। उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए कंपनियाँ अपना कार्बन फुटप्रिंट को कम करने की कोशिश कर रही हैं। कोल बेस्ड एनर्जी ना यूज कर कर ग्रीनर एनर्जी की तरफ रुझान बढ़ा रही हैं। One of the best green energy protection environment company की अगर बात करें, बोनस शेयर भी अनाउंस कर रही है। हर एक शेयर के लिए तीन शेयर मिलेगा। आज आपको इसमें करीब करीब पिछहत्तर परसेंट की गिरावट दिखाई देगी। पूरा विश्लेषण करेंगे और समझाएँगे एग्जाम्पल के साथ में कि कैसे EnKing International, which is one of the world largest carbon credit developer and supplier, आपके बिजनेस को सपोर्ट कर रही है और Stock market में कैसे धमाल मचा रही है। अगर लेटेस्ट खबर्स की बात की जाए तो यहाँ पर काफी बड़े लेवल पर इन्होंने अपना बिजनेस एक्सपेंशन प्लान बनाया हुआ है। भारत में ही नहीं बल्कि दुनिया के कोने-कोने में अपनी कंपनीज के ऑफिसेज बना रहे हैं। देखिए, आपको पता होगा शुरुआत की थी इन्होंने बहुत छोटे लेवल पर, 50 green house gas related projects register किए गए थे 2013 से 2014 में, बट 2021 में इन्होंने tens of million carbon credit changing hand कर दिए हैं और यहाँ पर 200 स्पेशलिस्ट हैं जो कि 2500 से ज्यादा कस्टमर की मदद कर रहे हैं to offset the carbon neutrality. ये एक बढ़िया सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं। और कस्टमर्स की बात करें तो Airport Authority of India, United National Convention climate change, World Bank, SoftBank, NTPC, IOCL, ये बहुत बड़े लेवल पर इन्होंने अपना काम शुरू कर दिया है इस तरह की टाई अप करने के बाद में। तो ओवरऑल अगर हम इसी तरह से काम करते रहे तो हम कार्बन न्यूट्रल नहीं बन सकते हैं। तो इसके लिए जो टारगेट रखा गया है 2050 तक नेट न्यूट्रल बनने के लिए कंपनीज को, ये एक चैलेंजिंग टारगेट है जिसके लिए EKI International company जैसी कंपनीज की बहुत ज्यादा जरूरत है। देखिए, negative emission requirement is about 1.5 degree pathway और ये तब तक अचीव नहीं होगा जब तक हम क्यूमुलेटिव कार्बन बजट को इंक्रीज ना करें फॉर द कंपनीज। तो ये मैकेंजी की रिपोर्ट है, बहुत अच्छा सिलसिला जारी रहेगा इस तरह से कंपनी की ग्रोथ के लिए। EKI एनर्जी सर्विस की अगर बात करें तो इन्होंने शेल ओवरसीज इन्वेस्टमेंट के साथ एक जॉइंट वेंचर बनाया है जो कि, अ, इंडिया को रिड्यूस हेल्प करेगा ग्रीन हाउस गैस एमिशन के लिए, और ये एक हमारे हिसाब से बहुत ही पॉजिटिव रहेगा कंपनी के लिए। ग्रोथ की दृष्टि से देखा जाए, इंटरनेशनल प्रेजेंस जितनी ज्यादा बढ़ाएँगे उतनी ज्यादा कंपनीज की एनवायरनमेंट के प्रति रुचि बढ़ेगी और ये इनको बहुत ज्यादा बेनिफिट देगी लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। तो अगर हम बात करें यहाँ पर जो कॉर्पोरेट का एक्शन हो रहा है वो इसको और भी तेजी से ऊपर बढ़ाएगा। Volume is going getting higher.
और यहाँ पर कंपनी का जो बोनस डेट है वो 30 जून है, एक्स डेट, जो कि आज है। अगर आप आज खरीदेंगे तो आपको आज बोनस नहीं मिलेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। No bonus to purchase any share on और आफ्टर थर्टीएथ जून। तो आज आपको इसमें करीब करीब 75% से 70% के आसपास गिरावट दिखाई देगी, जो आपको घबराने वाली बात नहीं है। 7 दिन के अंदर आपके पास ये बोनस शेयर क्रेडिट हो जाएंगे, तो इसमें चिंता मत कीजिएगा, ये करंट पोजीशन रहेगी आपके लिए। अब ये जो बोनस इश्यू होता है, ये इसमें निवेश क्यों करना चाहिए इस तरह की खबर के लिए? कंपनी प्रॉफिट में है तो इसलिए बोनस देती है, आपको डबल बेनिफिट मिलेगा, आगे प्राइस एक्शन और भी इंप्रूव होगा और साथ-साथ में लॉस बुकिंग का एडवांटेज इनको मिलेगा। अगर हम बात करें यहां पर कैसे नए निवेशक समझ पाएंगे कि टैक्स बेनिफिट कैसे मिलता है, तो इसको हमने एक, एक सिंपल एग्जांपल लेकर आपको बताने की कोशिश करेंगे कि आप किस तरह से अपने प्रॉफिट को कम कर सकते हैं इस तरह की कंपनी में निवेश कर कर। मान लीजिए आपने 6000 के एवरेज भाव पर इस कंपनी का स्टॉक खरीदा है और आपके पास 10 शेयर हैं, तो ये आपकी जो मूल निवेश हो गया वो करीब करीब 60,000 रुपए का हो गया। आपका निवेश उतना ही रहेगा, निवेश में कोई चेंज नहीं आएगा, बट जो आपके शेयर हैं बोनस शेयर मिलने के बाद में ये आपको 40 शेयर मिलेंगे टोटल। तो इसके चलते हुए भाव जो है करीब डेढ़ हजार रुपए का हो जाएगा। तो इसका मतलब हर एक शेयर पर आपको 4,500 रुपए का लॉस है, जो एक्चुअली लॉस नहीं है, ये आप अपने पास प्रॉफिट बुक करने की तरह से एडवांटेज ले सकते हैं। जो आपका 4,500 रुपए का प्रॉफिट है उसको इस लॉस से कैंसिल आउट कर सकते हैं। आपको करना क्या होगा, आपके पास जो 10 शेयर हैं उनको आप गिरावट के टाइम पर बेच सकते हैं। तो जब आपने इन शेयरों को बेच दिया तो आपके पास जो हर शेयर का लॉस है वो आपने लॉस बुक कर लिया है। तो ये आप अपने प्रॉफिट के साथ एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी जो आपके पास नए 30 शेयर मिलेंगे उनको आप होल्ड करके रखिए लॉन्ग टर्म के लिए, और ये आपका लॉन्ग टर्म के लिए एक बहुत अच्छा पोर्टफोलियो बन जाएगा इस तरह की कार्बन न्यूट्रल कंपनीज के निवेश करने के लिए। तो हमारे हिसाब से we are bullish in this particular company and this will trigger even further positive momentum for the company. आइए जरा चलकर कंपनी के आप कुछ फंडामेंटल व्यू देखते हैं। कंपनी ने इतने अच्छे रिटर्न दिए हैं, क्या है फंडामेंटल व्यू कंपनी के? 5000 करोड़ की कंपनी है तो एक स्मॉल कैप की तरह से ट्रीट कीजिएगा। आप अपने पोर्टफोलियो का 2% से ज्यादा हिस्सा इसमें निवेश मत कीजिए, ये आपके लिए हमारे चैनल की तरफ से सलाह रहेगी। हमेशा बताते हैं स्मॉल कैप में 2% ज्यादा निवेश नहीं करना चाहिए।
अगर हम बात करें आगे कि क्या रिवेन्यू की दृष्टि से है, तो बहुत अच्छा रिवेन्यू ग्रोथ दिखाया है 2022 में, 1800 करोड़ का रिवेन्यू दिखाया है, जो कि एक फिनोमिनल एक्सेप्शन ग्रोथ दिखा रही है। ऑलमोस्ट 10 टाइम्स रेवेन्यू ग्रोथ दिखा रही है कंपनी अपनी यहां पर। और अगर हम इसमें बात करें कंपनी का रेवेन्यू के साथ में प्रॉफिटेबिलिटी भी क्या इसी हिसाब से बढ़ी है, तो देखिए प्रॉफिटेबिलिटी यहां पर करीब करीब 20 गुना ज्यादा बढ़ी है। तो ये प्रॉफिटेबिलिटी और भी सोने पे सुहागा बना दे रही है कंपनी को, 18 करोड़ की बजाय 383 करोड़, और उम्मीद लगाई जाएगी 2023 में भी इसी तरह का जलवा दिखाएगी कंपनी यहां पर। और मार्जिन 20% से ज्यादा मार्जिन आपको इस बिजनेस में मिल रहे हैं, तो ये एक बहुत ही बढ़िया ग्रोथ की दृष्टि से कंपनी आपको सपोर्ट कर पाएगी। प्रमोटर की होल्डिंग 73% है, पब्लिक की होल्डिंग 15% है यहां पर, और पब्लिक के अलावा 5-5% के आसपास एफआईआई और डीआईआई की होल्डिंग है। अगर पांच बिगेस्ट शेयर होल्डर्स की बात की जाए यहां पर जो ऑफिशियली अनाउंस्ड है, उसमें सबसे पहले मेविन इंडिया फंड 3.89%, ये एफआईआई की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट ऑर्बिट वेंचर फंड, ये डीआईआई की कैटेगरी में आता है, इसमें इसने 5.7% की होल्डिंग किया है। मुकुल महावीर अग्रवाल, इनके पास 1.8%, और कॉर्पोरेट बॉडीज की अगर हम बात की जाए तो 0.91% के आसपास इनकी होल्डिंग है। नॉन रेजिडेंट्स इंडियन 0.62% के आसपास होल्डिंग बना के रखे हुए हैं कंपनी की। अगर कंपनी का बिजनेस मॉडल देखा जाए तो ये pre-eminent ब्रांड है यहां पर, जो climate change के ऊपर बहुत बढ़िया आपको काम करता है, carbon credit नेट यूटिलिटी बनाने की कोशिश करता है अक्रॉस the globe. और इन्होंने स्ट्रेटेजिक सॉल्यूशन हेल्प कर रहे हैं बिजनेस को सस्टेन करने के लिए to achieve their own organisation goal and even exceed them for the climate ambition project. तो ये ग्लोबल इकोनॉमी कंपनी है और आगे चलकर ग्रोथ और भी तेज है। एक साल का रिटर्न देखें तो करीब करीब 1000% का रिटर्न दिखलाया है कंपनी ने, जो कि बहुत फिनोमिनल रिटर्न माना जाएगा। EKI की अगर हम फाइनेंशियल पैरामीटर देखें और साथ साथ में इसका पीयर कंपैरिजन करें तो आपको पता लगेगा क्यों कंपनी इतने अच्छे रिटर्न दे रही है आगे चलकर। एक साल में सबसे ज्यादा रिटर्न इसी कंपनी ने दिया है यहां पर। और अगर हम बात करें ग्रासिम, आरआईएल, एसआरएफ, सबसे ज्यादा रिटर्न आरआईएल पैरी और एसआरएफ ने दिया है, जो कि 62% का रिटर्न है। तो ये एक्सेप्शनल रिटर्न माना जाएगा। इस तरह से प्रॉफिटेबिलिटी देखी जाए तो 383 करोड़ की प्रॉफिटेबिलिटी है।
अगर प्रॉफिट पर 1000 करोड़ मार्केट कैप देखा जाए तो यहाँ पर आर I L peri करीब 139 है, बट EKI एनर्जी 76 के आसपास है। कोई भी कंपनी आपको 20-30 के ऊपर दे रही है तो बहुत अच्छा यहाँ पर प्रॉफिट मार्जिन की बात होगी। तो ये काफी अच्छी कंपनी मानी जाएगी, one of the good companies मानी जाएगी। डेप्ट, कोई डेप्ट नहीं है एब्सोल्युटली, जहां पर आर I L peri और ग्रासिम दोनों का डेप्ट करीब करीब 1 के आसपास है और प्राइमरी एंटरप्राइज का डेप्ट 1.56 के आसपास है। डेप्ट फ्री कंपनी है, इस हिसाब से बहुत ही बढ़िया आउटलुक रहेगा इसका। डिमांड बढ़ेगी, इंटरनेशनल डिमांड है, डोमेस्टिक डिमांड है, जैसे जैसे अवेयरनेस बढ़ती जाएगी वैसे वैसे कंपनी के लिए बेनिफिट बढ़ता जाएगा और यूएस और यूरोप से इन्हें बहुत तकड़े ऑर्डर मिलने की संभावना है आगे आने वाले समय में। कॉस्ट एडवांटेज है इनके पास में, क्योंकि रिसर्च यहाँ पर पूरा करते हैं इंडिया में, अफोर्डेबिलिटी बनाएंगे अपनी कंपनीज के लिए, जो इनको आगे के लिए एक नए सोर्स प्रोडक्ट ढूंढ रहे हैं और कस्टमर मिलेंगे नए, जिससे उनको गेन्स बढ़ेगा और ये सारी चीजें इनके लिए एक अच्छा पोजीशन लेके आएगी। आइए जरा चलकर टेक्निकल व्यू देखते हैं EKI का। तो 7230 के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, काफी रेंज बाउंड एक्टिविटी रही है। देखिए यहाँ पर करीब करीब 6000 के बीच में और 10,000 के बीच में काफी अच्छा रेंज रहा है इसका। और वॉल्यूम को भी देखेंगे तो अब वॉल्यूम आ चुके हैं 71,000, 70,000, 10,000, 20,000, 40,000, इस तरह के वॉल्यूम इसमें अब ट्रेड हो रहे हैं। तो वॉलेटिलिटी के साथ में वॉल्यूम भी अब बढ़ रहा है। यहाँ पर बुलिंजर बैंड को देखें तो बैंड के लोअर हिस्से में हमेशा खरीदना चाहिए। देखिए ये लोअर हिस्से में किसी ने खरीदा होता 6000 के आसपास, अभी ऑलरेडी उनको करीब 20% का रिटर्न मिल चुका है just because of the one parameter Bollinger band. MACD को देखेंगे तो मैकडी ने यहां पर बाय सिग्नल मेंटेन किया हुआ है पिछले 5-6 दिनों से और ये अभी आगे भी फर्दर मेंटेन रहेगा। एलिगेटर इंडिकेटर के बेसिस पर इसने दो पैरामीटर को बाय रखा हुआ है, एक पैरामीटर जैसे ही क्रॉस होगा तो ये और भी तेजी से ऊपर बढ़ना शुरुआत करेगा। और मूविंग एवरेज देखें, 200 डे मूविंग एवरेज को टच किया, जो कि बहुत अच्छा सपोर्ट माना जाएगा स्टॉक के लिए। ये देखिए 6800 के आसपास काफी लोग जो इनिशियल रैली नहीं कैचअप कर पाए थे वो इसको यहाँ पर कर सकते हैं, कंसोलिडेट हो रहा है और यहाँ से फिर ये ब्रेकआउट के लिए अब तैयार होगा, क्योंकि अब इसमें कॉर्पोरेट एक्शन और भी फर्दर इंक्रीज होंगे। सुपर ट्रेंड के बेसिस पर 7700 रुपए का एक स्टॉप लॉस रहेगा, जो आप एक बार क्लोज हुआ तो फिर ये अपने अप ट्रेंड में फिर से ऊपर जाना शुरू होगा। और आरएसआई का लेवल 49 के आसपास है, जो एकदम परफेक्ट न्यूट्रल जोन में है अभी। टेक्निकली ये स्टॉक बहुत ही अच्छे लेवल पर है, बहुत बढ़िया पॉइज कर रहा है। 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास अगर आपको स्टॉक मिलता है जो इस तरह की स्ट्रॉन्ग फ्यूचर डिमांडिंग कंपनी है, आपको डेफिनेटली ऐड करना चाहिए। जैसे जैसे नए प्रोडक्ट ऐड होंगे, रेवेन्यू बढ़ेगा, पैट बढ़ेगा, तो ये आपके लिए बहुत अच्छी रिकमेंडेशन रहेगी हमारे चैनल की तरफ से। चाहें तो हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर हमारी ट्रेड्स को कॉपी करना है तो आप हमारे साथ 299 का एडवांस पैकेज लेकर जुड़ सकते हैं, जिसमें आपको सारी डिटेल बताएंगे जो हम ट्रेड लेते हैं, जैसे जैसे ट्रेड करते हैं। Please consult your financial advisor before investing and trading. और अगर आपको ट्रेडिंग करनी है तो मेल ड्रॉप करेंगे। जय हिंद, जय भारत।